हेलो गाइस, कुर्सी की पेटी बाँध लो क्योंकि आज आप जिस रोलर कोस्टर पर बैठने वाले हो वो आपका सर घुमा देगा। एक जादुई अंडा जिसकी कीमत है 200 करोड़ वो म्यूजियम से चोरी हो गया और गलती से जादुई अंडा मामूली अंडों में मिल गया। अब 200 करोड़ का अंडा खोने की सजा में मौत मिलेगी, नहीं तो अंडा वापस लाओ और अपनी जान बचा लो। इस अंडे को ढूँढने में इतनी जाने जाएँगी कि आप सोच नहीं सकते। मामूली सी हाउसवाइफ सीरियल किलर बन जाएगी, अपने पति से छुप के आदमी के जिस्म के टुकड़े टुकड़े करेगी। इस फिल्म के खत्म होने तक भगवान इन सभी लोगों के खून की वजह और इस फिल्म के विलन होंगे। कहानी की शुरुआत में अंडरवर्ल्ड के ये दो डीलर जादुई अंडे को इसके असली मालिक के पास ले जा रहे हैं, लेकिन अचानक इनकी गाड़ी के सामने भेड़ का बच्चा आया। इसको बचाते हुए गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया। अंडा डीलर के हाथ से छूट के ग्रेविटी के साथ तेजी से नीचे गिरा और मामूली अंडों के साथ ट्रक में बैठ के चला गया। अंडे से भरा ट्रक दुकानदार फिरोज की दुकान पर आया। इसको पता ही नहीं है अब ये अमीर होने वाला है। दूसरी तरफ गुलमोहर अपार्टमेंट में रहने वाली अनुपमा बहुत फेमस यूट्यूबर है, लोगों को खाना पकाना सिखाती है, लेकिन इसको खाना पकाने से ज्यादा कहानियां पकाने का शौक है। दूसरों की जिंदगी में क्या चल रहा है इसको सब जानना होता है। आप ऐसा समझ लो कि अनुपमा गुलमोहर अपार्टमेंट की डिटेक्टिव है, इसको सब कांड की खबर रहती है। अंडा घुमाने की सजा मौत थी। एक डीलर को तो सजा मिल गई, लेकिन मालिक ने दूसरे डीलर को अंडा वापस लाने के लिए तीन दिन दिए। अगर तीन दिन बाद अंडा वापस नहीं आया तो डीलर के साथ इसके पूरे परिवार के टुकड़े टुकड़े कर दिएंगे मालिक। फिरोज की दुकान पर बच्चे से गलती से सारे अंडे जमीन पर गिर गए। फिरोज चिल्लाने लगा। इतने में एक अंडा उसके पैरों में आ गिरा। फिरोज हैरान हुआ, ये अंडा टूटा क्यों नहीं? इसने उठाया और खोल के देखा तो किस्मत खुल गई, ये जादुई अंडा है। अचानक फिरोज की दुकान पर मालिक आ गए और अपना जादुई अंडा ढूंढना शुरू किया, लेकिन उसको तो फिरोज दबा के बैठा है। दुकान के सभी अंडे तोड़ दिए, लेकिन फिरोज को चेक नहीं किया तो अंडा नहीं मिला। अब डीलर के पास अंडा ढूंढने को दो दिन बचे हैं। मालिक के जाने के बाद फिरोज अंडा पॉकेट में रख के फौरन घर की तरफ भागा। फिरोज का घर भी गुलमोहर अपार्टमेंट में है। इस अपार्टमेंट में एक फादरी रहता है, डेनियल। ये औरतों के दर्द दूर करता है और कहता है जल्दी भगवान इस दुनिया में आने वाले हैं, तुम सभी के गुनाह को मिटाने, एक नया जीवन देने, इस दुनिया को मिटा के एक नई दुनिया बनाने भगवान आने वाले हैं। एक रात अनुपमा को फिरोज के घर से चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। उसने देखा तो फिरोज अपनी बीवी को मार रहा है। अगले दिन उसने अपनी साइडकिक शिल्पा से कहा, फिरोज अपनी बीवी को मारता है, उसको घर में बंद करके रखता है, मेरे लिए उसके घर की चाबी ला दे। शिल्पा डर रही थी, वो ऐसा नहीं करना चाहती, लेकिन अनुपमा ने उसको इस काम के लिए मना लिया।
दूसरी बार डीलर फिरोज की दुकान वापस आया और बच्चे को डरा के अंडे का पूछा। बच्चे ने फर फर बक दिया, अंडा फिरोज के घर पर है। यहाँ शिल्पा फिरोज के घर की डुप्लीकेट चाबी ले आई। अब अनुपमा खुद को रोक नहीं पा रही फिरोज के घर में जाने से। रात के अंधेरे में अनुपमा घर से निकल के दबे पांव फिरोज की घर की तरफ निकल पड़ी, थोड़ी घबरा रही थी। जब अनुपमा फिरोज के घर में आगे बढ़ रही थी, अचानक इसके पैर खून से भर गए। अनुपमा ने साइड में देखा फिरोज मरा पड़ा है। अनुपमा की सांसें अटक गई, ऊपर से नीचे तक हिल गई, अंदर से किलर बाहर आ रहा था तो अनुपमा अलमारी में छुप गई। डीलर फोन पर मालिक से बात कर रहा है, फिरोज को निपटा दिया, बस अंडा ढूंढ के आपका अंडा आपके पास वापस ला रहा हूँ। इतने में अनुपमा का फोन बजने लगा। डीलर समझ गया कोई अलमारी में छुपा है। धीरे धीरे वो अलमारी के बिल्कुल करीब आ गया। अनुपमा धक्का मार के सीधी दरवाजे की तरफ भागी, लेकिन किस्मत खराब थी, डीलर ने गर्दन पकड़ के वापस अंदर खींच लिया। अनुपमा जमीन पर मचल रही थी, डीलर उसका गला घोट रहा था। अनुपमा ने अपने पास रखा कांटा उठा के गलती से डीलर के गले में घुसा दिया। बस फिर क्या होना था, डीलर की जान निकल गई। अनुपमा की सांस में सांस वापस आई, वो फौरन फिरोज के घर से बाहर निकल गई। अनुपमा को रास्ते में याद आया इसका खून मैंने किया है। वो वापस फिरोज के घर आई, डीलर को बैग में पैक किया और जमीन से खून का दाग मिटा दिया। अब अनुपमा मुश्किल से बैग अपने घर ले जा रही थी। अचानक से इसकी सहेली ने आवाज दी। डर से बैग अनुपमा के हाथ से छूट गया। बैग जमीन पर खुला पड़ा है और अनुपमा अपनी सहेली से बात कर रही है। किसी न किसी बहाने से वो सहेली को टरका देती है। फिर वापस नीचे आई, लाश को वापस बैग में पैक किया और फिर से घर की तरफ चल दी। लेकिन अब पति घर आ गया, मुश्किल और बढ़ गई। अनुपमा ने लाश बैग से निकाल के किचन में छुपा दी और पति के सामने ऐसी मासूम बन गई जैसे इसने कुछ किया ही नहीं। अगले दिन क्राइम सीन पर पुलिस आई और इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। पुलिस को डीलर की गाड़ी फिरोज के घर से दूर खड़ी मिली। पुलिस मैडम अनुपमा की बड़ी फैन थी, वो अनुपमा की तारीफ कर रही थी, लेकिन अनुपमा की फट के चार हो रही थी। अनुपमा सारा किस्सा शिल्पा को बताती है। उसने कहा, दीदी मैंने कुछ खाया नहीं, लेकिन आपकी वजह से बिल भरूंगी सालाना। आपके साथ मुझे भी जेल जाना पड़ेगा। इसको मारा अपने है, लेकिन आपको चाबी मैंने लाके दी थी। पुलिस सीसीटीवी चेक कर रही है। यहाँ इन दोनों की जान हलक में अटकी हुई है। भगवान से एक ही दुआ है, सीसीटीवी खराब हो जाए। पुलिस के जाने के बाद दोनों भागते हुए आए और पूछा क्या हुआ। गार्ड ने कहा किसी ने सीसीटीवी फुटेज डिलीट कर दी। दोनों इस बात से खुश हुई।
लेकिन वक्त है दुखी होने का। सीसीटीवी फुटेज मालिक के पास है, जो अब अनुपमा को छोड़ने नहीं बाला क्योंकि 200 करोड़ के अंडे का सवाल है। पुलिस को डीलर की गाड़ी से उसका पता लग गया और इस बच्चे ने पुलिस का शक सच में बदल दिया। डीलर ने ही फिरोज को मारा है, लेकिन मार के गया कहा। अनुपमा को मालिक का कॉल आया, मुझे सब पता है तुमने डीलर के साथ क्या किया, मैं किसी से कुछ नहीं कहूंगा, मुझे मेरा अंडा वापस कर दो। अनुपमा ने कहा, मैं आपको एक सौ अंडे दूंगी, लेकिन किसी को कुछ मत बताना। मालिक ने कहा, मजाक मजाक खेल रही है, मेरा अंडा दो सौ करोड़ का है जो डीलर के पास था। अनुपमा फौरन डीलर के पास आई और अंडा ढूंढने लगी। काफी देर ढूंढने के बाद अंडा नहीं मिला, लेकिन डीलर अभी जिंदा है। दोनों शोक हो गई, पूछा बताओ अंडा कहाँ है। इतने में मोहन घर आया और किचन में अनुपमा के पास आया। उसने कहा, ये रोड ठीक नहीं हो रही। मोहन ने रोड को पकड़ के जोर से मार के अंदर घुसा दिया। जब मोहन यहाँ से बाहर निकल गया तो फौरन दोनों ने डीलर को देखा जो थोड़ी देर पहले तक जिंदा था, अब वो सच में मर चुका है। मालिक का कॉल आया, पता लगा अंडा कहाँ है। अनुपमा ने कहा, वो वापस मर गया। मालिक ने कहा, अच्छा मजाक चल रहा मरने और जिंदा होने का, अगर मुझे अंडा नहीं मिला तो तू गई। अब अनुपमा ने प्लान बनाया, शिल्पा हवलदार को उलझा के रखेगी और अनुपमा फिरोज के घर में जाके अंडा ढूंढ के वापस लाएगी। दोनों अपने काम पर लग गए, लेकिन अनुपमा के पैर में कुछ चुभा जिससे वो डिसबैलेंस हुई, सामान गिर गया। हवलदार को शक हुआ, लेकिन शिल्पा ने संभाल लिया। अनुपमा ने सामान वापस उठा के अपनी जगह पर रखा और अलमारी में छुप गई। पुलिस मैडम और हवलदार दोनों कमरे की तलाशी लेने आए। अनुपमा ने मौका देखा दोनों अंदर है, वो फौरन अलमारी से निकल के भागी। हवलदार को शक हुआ, उसने बाहर निकल के देखा अनुपमा लंगड़ाते हुए जा रही है। अब पुलिस अपार्टमेंट के सभी कमरों की तलाशी लेने वाली है तो अनुपमा और शिल्पा ने लाश को किचन से निकाल के टेबल के अंदर छुपा दिया, लेकिन इसका पैर अकड़ गया, टेबल के अंदर नहीं जा रहा। तो अनुपमा ने चाकू उठाया और इसके पैर को एक ही झटके में अलग कर दिया और कटे पैर को फ्रिज में रख दिया। पुलिस अनुपमा के घर आई और डीलर को तलाश करने लगे। शिल्पा और अनुपमा शांत खड़े देख रहे थे। पुलिस को कुछ नहीं मिला, वो चेक करके चले गए। पुलिस के जाने के बाद अनुपमा मुड़ी और घबरा गई। इसको देख के शिल्पा भी शोक हो गई क्योंकि मोहन को फ्रिज से कटा हुआ पैर मिल गया। अनुपमा ने सारी कहानी शुरू से बताई। शिल्पा ने कहा, सुबह तक ये जिंदा था, लेकिन आपने इसके दिल में रोड घुसा दी। मोहन ने कहा, ये पागल मुझे खूनी कह रही है, ये सब कुछ हम लोगों से गलती से हुआ है, पुलिस को बता देते हैं। अनुपमा ने कहा, मेरी बात अकेले में सुनो। दोनों कमरे में आए। अनुपमा ने मोहन को कमरे में बंद कर दिया। इतने में मालिक का कॉल आया, क्या अंडा मिल गया? अनुपमा ने कहा, मैंने फिरोज का घर देख लिया, लाश को चेक कर लिया, लेकिन अंडा कहीं नहीं है। तो गया कहा।
अंडा फिरोज की बीवी सारा के पास है, वो इस अंडे को भगवान की निशानी समझ के डेनियल के पास लाई थी और इसने अंडे को भगवान के जन्म के इशारा समझ लिया। डेनियल को बचपन से समझाया गया था, एक औरत अंडा लेके आएगी जो जादुई होगा, उसके बाद इस जमीन पर भगवान जन्म लेंगे। ये थोड़ा साइको था। सारा ने जादुई अंडा डेनियल को दे दिया था। ये पागल इसको भगवान की जन्म की निशानी समझ रहा था, जबकि लोग इसको बेच के मालदार होना चाहते थे। सारा के पति फिरोज को जान से मारने वाला डेनियल था। जब डीलर घर में घुसा तो डेनियल उससे देख के छुप गया। मरे हुए फिरोज को डीलर ने दोबारा मार दिया। फिर उसने अंडा ढूंढना शुरू किया और अंडा मिल भी गया था। इतने में अनुपमा घर में आई जब डीलर मालिक को बता रहा था अंडा मिल गया। फिर उसके बाद डीलर का अनुपमा को पकड़ना और गलती से डीलर का खून हो जाना और अनुपमा का डर से कमरे से भाग जाना सब देखा है। जब अनुपमा पहले लाश को छोड़ गई थी तो डेनियल ने डीलर की जेब से अंडा निकाल लिया था, यानी अंडा साइको के पास है। अनुपमा अपने भाई को वैन लेके जल्दी घर बुलाती है, फिर लाश को और उसके साथ चाकू को बैग में रखती है, ऊपर से पुराने कपड़ों से ढक देती है, फिर बैग को वैन में रख के निकलते हैं। लेकिन गेट पर हवलदार रोक लेता है, चेकिंग के बिना गाड़ी बाहर नहीं जाएगी। अनुपमा ने भाई से कहा बैग में लाश है, उसकी पेंट गीली हो गई। अनुपमा ने काफी रिक्वेस्ट की लेकिन हवलदार ने एक ना सुनी, वैन बिना चेकिंग के बाहर नहीं जा सकती। जब हवलदार ने बैग खोला अनुपमा समझ गई मैं फंस चुकी हूँ। हवलदार वापस अनुपमा के पास आया और कहा आप इतना घबरा क्यों रही है, जाए फिर मिलते हैं। अनुपमा ने कहा मैंने पुराने कपड़ों से ढक दिया था इसलिए लाश नहीं दिखी। अनुपमा अपने भाई के साथ इस काली रात में लाश को नदी में फेंक कर घर वापस जा रही है। अचानक रास्ते में हवलदार मिल गया। याद है इसने कहा था फिर मिलते हैं। हवलदार ने कहा अगर मैं जब तुम्हें पकड़ लेता तो मुझे कुछ इनाम नहीं मिलता, अब बताओ तुम्हें बचाने का क्या इनाम दोगी मुझे। अनुपमा घबरा रही है, वो समझाना चाहती है ये सब गलती से हुआ है, लेकिन इतने में गोली चली, हवलदार जमीन पर गिर गया। मालिक का कॉल आया, इसको भूल जाओ, अंडा वापस लेके आओ वरना तुम्हारा बेटा मेरे पास है, अंडा नहीं आया तो इसको भी हमेशा के लिए भूल जाना। डैनियल अपने घर पर बैठा जादुई अंडे की पूजा कर रहा है, अपना पूरा ध्यान लगाया हुआ है भगवान को दोबारा जमीन पर लाने में। अचानक इसके घर पुलिस मैडम आई और कहा मुझे तुम्हारी घर की तलाशी लेना है। पुलिस मैडम अंडे का बॉक्स उठा के खोलने ही वाली थी। डैनियल सर खोलने के लिए हैमर ऊपर कर रहा था। अचानक पुलिस मैडम का फोन आया, नदी के किनारे डीलर की लाश मिल गई। यहाँ अनुपमा को याद आया उस दिन फिरोज के घर पर जो चीज मुझे चुभी थी वो फादर डेनियल की थी, यानी अंडा उनके पास होना चाहिए।
शिल्पा डेनियल के पास आई और कहा, फादर कल रात मेरे सपने में भगवान आए थे और कहा था आप मेरी मदद कर सकते हैं, मेरी माँ बीमार है। शिल्पा से अपनी इतनी तारीफ सुन के साइको पानी पर चढ़ गया और इसके साथ घर जाने लगा, लेकिन रास्ते में शिल्पा भाग गई और मालिक के लड़कों ने डेनियल को किडनैप कर लिया। दूसरी तरफ पुलिस मैडम डीलर की लाश देख के हैरान हुई, पैर कटा हुआ अलग पड़ा है, दिल कच्चा होने लगा। अनुपमा डेनियल के घर आई और जादुई अंडा ढूंढना शुरू कर दिया। काफी देर के बाद अनुपमा को जादुई अंडा मिल गया। पुलिस मैडम को भी डीलर का हथियारा मिल गया। लाश के साथ जो चाकू मिला है वैसा ही सेम चाकू अनुपमा के पास भी है, यानी एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई। अनुपमा ने मालिक को कॉल किया और कहा, मेरे बेटे को और सीसीटीवी फुटेज को मेरे पति के हवाले कर दो, फिर मैं तुमको अंडा दे दूंगी। मालिक इस खबर से इतना खुश हुआ, डांस करने लगा, कहा ठीक है, तुम जो कहोगी वो होगा, बस मेरा अंडा मुझको वापस दे देना। मालिक दो मिनट टॉयलेट क्या गया। डेनियल ने अपने हाथ खोल के मालिक के सभी बंदों को एक एक करके जमीन की धूल चटा दी। जब तक मालिक बाहर आया सब खत्म हो चुके थे। डेनियल के घर में अनुपमा फंस गई, दरवाजा खुल नहीं रहा। मोहन के पास सीसीटीवी फुटेज और बेटा दोनों आ गए, लेकिन अनुपमा यहाँ फंस गई। बड़ी मुश्किल के बाद दरवाजा खुला तो सामने पुलिस मैडम है। अनुपमा से पूछती है, तुमने डीलर को मारा है और शायद फिरोज को भी तुमने मारा है। यहाँ डेनियल ने सबको निपटा दिया और अपने घर की तरफ चल दिया। अनुपमा पुलिस मैडम को समझाने की कोशिश कर रही है, जैसा आपको लगता है वैसा कुछ नहीं है। अचानक से गोली चलने की आवाज आई। पुलिस मैडम ने पीछे मुड़ के देखा, डेनियल ने सीधा सीने के बीच में गोली मारी। अनुपमा घबरा गई, अब आगे क्या होने वाला है। डेनियल ने पुलिस मैडम का किस्सा खत्म कर दिया। अनुपमा घबराई हुई दूसरे कमरे की तरफ भागी और अंदर से दरवाजा बंद कर लिया। डेनियल कमरे के बाहर से गोलियां चला रहा था। एक गोली अनुपमा के लगी, वो जमीन पर गिरी। अंडा हाथ से छूट के 200 करोड़ नाली में जा गिरा। कुछ ही देर में पुलिस यहां आ गई। अनुपमा को हॉस्पिटल ले जाया गया और फादर डेनियल को खून करने के जुर्म में जेल ले गए। कहानी के आखिर में हवलदार ने अनुपमा से कहा, अगर भगवान दुनिया में होता तो कभी पुलिस मैडम को मरने नहीं देता और तुमको डेनियल को जिंदा नहीं रहने देता। ऐसी और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।